विडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना मैं ज्यादा नहीं एक से दो मिनट आपका लूँगा बहुत इंपॉर्टेंट विडियो है तोपिक आज का मेरा रहेगा आपको लास्ट विडियो मैंने एक बंडल पेक दिया था फेस्बुक पेज के लिए जिसमें 50 मूवी थे और आपको यह भी बताया था किस तरह के मूवी को आप किस तरह से यूज करेंगे ठीक है अगर सही तरीका से आप यूज नहीं करते तो आपको कॉपिराइट कंटेंट आ सकता है और पेज डिलीट या रिमूब हो सकता है तो आज उसी टॉपिक पे हम बात करेंगे कि मैंने उसे और भी कई ज़्यादा मैं आपको बंडलपक देने वाला हूँ तो चैनल को अभी तक आपने सबस्क्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेता अब यूज के से करना वह मैं आपको बता देता है इटो यह जो बंडलपक में आपको प्रोवाईड कर रहा हूँ बाइर सी बात है हम लोग इसके copyright के ओनर तो है नहीं हमरे पास rights है नहीं तो chances है कि copyrights आ सकती है मान लिजे कि मैंने आपको 50 वीडियो अगर आपको मैंने दिया है तो 50 वीडियो जब आप फिस्बुक के पेच पेच पे अपलोड करोगे तो अपलोड करने के बाद में 50 में आपको 4-5 या 10 वीडियो में भी हो सकता है कि आपको copyright का issue दिखे बट इस copyright से आपके channel को कोई भी problem नहीं पड़ेगा यह copyright जो आपको आएगी वह original जो honor है उसके तरफ से आएगा movie के जो कुछ companies है जैसे की T-series हो गिया इसके बाद आपका ultra movie जो हो गिया और Samaru हो गिया तो यह सब कुछ companies है जिसके तरफ से आपको जो है copyright मिलेगा लेकिन यह copyright किस तरह का होगा ज़रा ध्यान कर देता हूं कि यह जो video है इसे आप YouTube पे यूज नहीं कर सकते हो क्योंकि यह सभी video long tap के है 10 मिनट 15 मिनट 20 मिनट इस तरह के है यह videos तो आप इसी YouTube में यूज नहीं कर सकते हो क्योंकि यह आपका shorts में count नहीं होगा यह आपका long video है तो long video में YouTube बहुत ही ज्यादा copyright आपको विडियो में आपको तीन से चार विडियो पर copyright आ सकती है संभावना है और आएगी ही क्योंकि मैं खुद इसे यूज कर रहा हूं अपने page पर तो मैं जहल चुका हूं उसमें आते है copyrights फिर मैं उसका detail चेक किया तो उसमें उतना ज्यादा वरी यानि problem होने की कोई बात नही है यह facebook उनके तरफ से claim करता है ठीक है तो फिर आपको तीन option मिलेंगे option number एक कि आपको बताया जागा कि इसका already honor जो है वो कोई और है rights किसी और के पास में है तो आप इसमें थोड़ा सा changes किजिए आप इसमें जो है credit दीजी आप इसमें ठीक है credit तो credit देने के लिए जो है आपको अलग से कुछ करने के जोरत नहीं होगा आपको button भी देगा option भी देगा ठीक है आपको सिर्फ आपके accept करन सब कुछ उसमें लग जाएगा ठीक है तो इसमें कुछ करने के जोरत नहीं है number two जो second number में आपको जो option मिलेगा वो option मिलेगा आपको counter strike करने का यानि आपको जो strike मिला है उसके against में appeal करने का यह तो आप करने ही सकते हो क्योंकि वो आपको भी पता है कि आप इसके original honor नहीं हो ठीक है तो आप यह तो करने सकते हैं आपको clearly पता है कि यह copyright ही है किसी और का production है जो कि हम लोग इसको modify करके इसके unique बनाने का कोशिस करने बड़ी है unique content नहीं है तो यह हम लोग करने सकते हैं कि हम लोग counter strike कर सकते हैं इसके बाद जो तीसरा option मिलेगा वो मिलेगा video remove करने का मु इसको ही नुकसान है अगर credit देने के बाद भी अगर सही सलामत वो video चल रही है तो फिर क्या problem हो किसी को credit देने से इसमें आपका जो है जाता से ज्यादा क्या हो जाएगा आपका earning जो होगा उस video से जो earning होगा जिसमें copyright claim आया होगा उस video का earning वो उस बंदे के पास में जाएग तो उसके थुरू जो भी audience आ रहे है या viewers आ रहे है न वो बाकी भी तो video आपका देखेंगे न तो उससे आपको benefit मिलेगा तो मैं कहूंगा कि इसको अगर ज़रुरत नहीं पढ़ रही है रिमूब करने का तो इसको बिल्कुल भी ज़रुरत मतलब रिमूब मत कीजिए ओके तो यह problem इसमें आ सकती है जिसको देख करके panic आपको बिल्कुल भी नहीं होना है बाकी इस bundle pack को आप मजे से use कीजिया और हाँ बाकी का भी जो bundle pack है वो मैं धीरे-धीरे करके upload कर दूँगा downloading link आपको जो मिलेगा वो मिलेगा हमारे website www.bloggingspecial.com पर जो की आपको बिल्कुल पता है और भी कई सारे bundle pack है आप जाकर के चेक कर सकते हैं अगर आप new हो तो चलिए फिर से मिलते इस तरह के और भी नए वीडियो के साथ धन्यवाद जय हिंद जय बारत